Hello friends, Competition Community में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं हेमंत प्रधान। आइए फ्रेंड्स, आज हम स्टार्ट करते हैं जुलाई मंथ के हमारे पहले करंट अफेयर सेशन को, जिसमें कि आज हम एक से लेकर दस जुलाई तक कंटेंट को कवर करेंगे और सभी का संबंध environment and science and technology के साथ है। नाउ आज का सेशन स्टार्ट करें इससे पहले आप सभी से एक महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन शेयर करनी है और वास्तव में ये आप सभी के लिए एक गुड न्यूज़ ही है। ठीक है, ये गुड न्यूज़ क्या है, चलिए गैस करना स्टार्ट करिए। ये गुड न्यूज़ क्या है इसको समझें। मैं दो इंपॉर्टेंट हिंट देता हूं। सबसे पहले it is based on student request. Students के जो सजेशन सुझाव आए, उनके रिक्वेस्ट आए, उस पर आधारित है पहला हिंट। दूसरा हिंट ये है, अगर इस अप्रोच को हम फॉलो कर लें तो ट्रस्ट मी आपके तरकश में एक ऐसा तीर आएगा जो आपको लक्ष्य को साधने में और ज़्यादा आपको मदद करेगा, या कह सकते हैं बहुत सटीक तरीके से आप अपने लक्ष्य तक पहुंच पाएंगे। तो चलिए ज़्यादा सस्पेंस नहीं रखते हुए आगे बढ़ते हैं। तो ये है आपका महत्वपूर्ण गुड न्यूज़। ये सबसे पहले यहाँ पे समझिए, ये आपका टारगेट या लक्ष्य है, इसे साधना आपका लक्ष्य है, आपका एग्जाम। ठीक, अब यहाँ पे हम जब current affairs कवर कर रहे थे, हम साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड सीधा current affairs कवर कर रहे थे। Now it is powered by four important tools. That is first one, बहुत सारे हम ट्रिक्स को भी अब शामिल करने वाले हैं। याद रहे ये जो सेशन है, इस सेशन से ये अप्लाई नहीं हो रहा है। अपकमिंग जो हमारा अगला जो सेशन होगा वहां से ये सभी इंपॉर्टेंट current affairs के जो टूल्स हैं ये वहां से अप्लाई होना स्टार्ट होगा। तो पहला हम देखेंगे ये ट्रिक्स, इंपॉर्टेंट ट्रिक्स रहेंगे। दूसरा हम कुछ एमसीक्यूज को भी शामिल करेंगे। तीसरा कुछ ऐसे बहुत ही इंपॉर्टेंट और रेलेवेंट फैक्ट्स को भी शामिल करेंगे। और चौथा ये है एक पॉजिटिव एनर्जी या एक मोटिवेशन पार्ट। ठीक है, इन सभी के साथ एम्पावर्ड होगा हमारा करंट अफेयर सेशन। अगले करंट अफेयर सेशन से इस प्रकार का आपका ये जो मॉड्यूल है फॉलो होने वाला है, जिसमें कि आपको मैं बहुत सारे ट्रिक्स बताऊंगा। ये स्टूडेंट रिक्वेस्ट पर इसलिए बनाना पड़ा क्योंकि कुछ ऐसे स्टूडेंट जो साइंस बैकग्राउंड से नहीं हैं, कुछ ऐसे स्टूडेंट्स जिनको वो टर्मिनोलॉजी जो है टफ लगती है, कठिन लगती है और उनको लर्न करने में दिक्कत होती है, कई बार जो है कन्फ्यूजन क्रिएट होता है एक साइंस बैकग्राउंड वाले स्टूडेंट्स को, तो कुछ ना कुछ हम ऐसे निमोनिक्स या ट्रिक्स को भी हम हर सेशन में कवर करेंगे। सभी सेशन में कुछ महत्वपूर्ण एमसीक्यूज रहेंगे, सभी सेशन में कुछ फैक्ट रहेंगे और सभी सेशन में कुछ एक पॉजिटिव एनर्जी के साथ हम उसे स्टार्ट करेंगे। ठीक है, तो it is now empowered by four important tools. तो current affairs का वही इंपॉर्टेंट सेक्शन, जो हमारा अप्रोच था, अप्रोच क्या था, ये अप्रोच क्यों हमको चेंज करना पड़ा, इसका भी, इसको भी ध्यान रखिएगा क्यों इसे हमने चेंज किया। Because आपको जब अपने टारगेट तक पहुंचना है तो ये टारगेट को सटीकता के साथ तभी साध पाएंगे जब आप 100% कॉन्फिडेंट के साथ कंटेंट को डिलीवर कर सकें या फिर कंटेंट को अच्छी तरह से आप अप्रोच कर सकें। ठीक है, तो इसीलिए हम इन सभी टूल्स को यहाँ पे शामिल किए हैं। ये वही पॉइंट हैं जो प्रीवियस स्लाइड में हमने समझा था, ताकि सभी का अंतिम उद्देश्य एक ही है, एक ही लक्ष्य को साधना। और ध्यान रहे, हमारा यहाँ पे सबसे महत्वपूर्ण लक्ष्य ये है, हम एग्जाम ओरिएंटेड रहेंगे, हम सिलेबस ओरिएंटेड रहेंगे, अनवांटेड अननेसेसरी चीज़ों को ध्यान में रख ना रखते हुए सीधा हम टारगेट ओरिएंटेड हमारा अप्रोच रहेगा। इसलिए ये सभी टूल्स आपके तर्कस में आपका एक शामिल हो गया कह सकते हैं, आपके तर्कस में एक महत्वपूर्ण तीर शामिल हो गए हैं जो लक्ष्य को साधने में मदद करेगा। अब हमारा जो अप्रोच रहा था, ये अप्रोच बिल्कुल हम चेंज नहीं करने वाले हैं, जिसमें कि हम डायनेमिक के साथ साथ स्टैटिक को भी कवर करते हैं ताकि एग्जाम में ज़्यादा स्कोर आप हासिल करते हैं। और एरिया ऑफ टारगेट हमारा वही तीन इंपॉर्टेंट एरिया, साइंस, टेक्नोलॉजी और Environment, ताकि आपको ज़्यादा बेहतर अप्रोच मिल सके। तो चलिए बिना लेट किए आज का सेशन स्टार्ट करेंगे। नेक्स्ट सेशन से हम नए मॉड्यूल के हिसाब से current affairs पढ़ेंगे। आज जो एज यूजुअल हम पढ़ते थे उसी के अकॉर्डिंगली आगे बढ़ रहे हैं। तो चलिए अब यहाँ पे सबसे पहले देखिए important session based on PSLV C fifty three. PSLV का एक नया लॉन्च है। इसरो के सभी मिशन जो लेटेस्ट मिशन होते हैं सभी के सभी इंपॉर्टेंट होते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होते हैं कह सकते हैं। Now DRDO से रिलेटेड एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है जो भारत में पहली बार हुआ है, ठीक है, जिसमें कि हम इससे पहले अगर ये आने वाले समय में भारत में और ज़्यादा डेवलप हो गया तो ट्रस्ट मी हम बहुत बड़े, हम कह सकते हैं एक्सपोर्टर, डिफेंस इक्विपमेंट के एक्सपोर्टर भी बन सकते हैं, रक्षा उत्पाद के निर्यातक बन सकते हैं। तीसरा है just like a Nobel prize, mathematics में एक प्राइज होता है, इसे कहते हैं फील्ड मेडल, फील्ड्स मेडल कहते हैं। ये हमारा तीसरा कंटेंट रहेगा। चौथा, भारत की सबसे लार्जेस्ट जो है या बिगेस्ट फ्लोटिंग सोलर प्रोजेक्ट, ठीक है, ये बात ध्यान रखना है। उसके बाद देखेंगे LHC, large hadron collider, ठीक है, या इसे हम महामशीन भी कहते हैं, इस पर आधारित रहेगा। ये भी कंटेंट भी आपकी प्रीवियस ईयर के पेपर में पूछा जा चुका है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पूरी मानवता बदलने वाली है मान सकते हो अगर ये अपने लक्ष्यों पर आगे बढ़ गया है तब, ठीक है। अब now last one देखते हैं, थोड़ा सा इसे देखेंगे क्योंकि ये तुलनात्मक रूप से इसका अध्ययन करना पड़ेगा, तो इसको दो चरणों में देखेंगे। पहला चरण है, आज थोड़ा बेसिक पार्ट देखेंगे, अगले वाले सेशन में इसको डिटेल देखना पड़ेगा। वन संरक्षण अधिनियम जो है, नियम जो है 2022 जो बना है, बेसिकली इस पर आधारित होगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। तो सबसे पहले पीएसएलवी यानी पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल का पहला प्रोजेक्ट, सॉरी इस साल का अभी लेटेस्ट प्रोजेक्ट यहाँ पे देख रहे हैं स्क्रीन पे, इसको हमको सबसे पहले समझना होगा।
पीएसएलवी जानते हैं, PSLV polar satellite launching vehicle. हमारे पास जो लॉन्चिंग व्हीकल्स हैं इसमें हम पृथ्वी की सतह के ऊपर, पृथ्वी की सतह के ऊपर अलग-अलग ऊंचाई पर अलग-अलग प्रकार के सैटेलाइट को हम क्या करते हैं, छोड़ते हैं। सामान्यतः माना यह जाता है, चलो अगले स्लाइड में मैं उसे बताऊंगा, जहां पे स्पेस में अलग-अलग प्रकार के जो सैटेलाइट छोड़े जाते हैं उसका बेसिकली पर्पस क्या है और किस प्रकार छोड़े जाते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट उससे समझेंगे। Current affairs का डायनेमिक पार्ट देखिए, पीएसएलवी से 53 ने अभी आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा से अपना 53 नंबर का सी फिफ्टी थ्री मिशन जो है लॉन्च किया। ठीक है, बेसिकली सिंगापुर के 3 सैटेलाइट को उन्होंने लॉन्च किया है। ठीक है, उसका नाम इंपॉर्टेंट नहीं है, D S E O, Nishar and scoop one. ठीक है, इस नाम में कोई खास बात है नहीं, बस याद रखना सी फिफ्टी थ्री मिशन है, सिंगापुर के 3 सैटेलाइट को हमने लॉन्च किया है, मतलब हमने सर्विसेज प्रोवाइड किया है टू the Singapore और सिंगापुर ने हमको पे किया है। ठीक है, जिसके कारण जो है भारत में रेवेन्यू क्रिएशन हुआ है, भारत में रेवेन्यू आया है। पीएसएलवी का ये C fifty three mission actual में इसरो की जो कमर्शियल यूनिट है, वाणिज्यिक शाखा है, उसका दो इंपॉर्टेंट, अ, कमर्शियल यूनिट है, एक का नाम है एंट्रिक्स कॉर्पोरेशन और दूसरा का नाम है न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड का ये सेकंड मिशन है। तो एनएसआईएल का दूसरा इंपॉर्टेंट मिशन है, याद रखना। ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है, फर्स्ट मिशन भी इंपॉर्टेंट है जो बेसिकली अमेजन, अमेजोनिया को हमने लॉन्च किया था, और दूसरा ये मिशन है बेसिकली क्या है, that is, uh, 53 number का मिशन है, सिंगापुरियन 3 ऐसे सैटेलाइट को हमने लॉन्च किया है। ओवरऑल हम देखते हैं पीएसएलवी का 55 नंबर का मिशन है, तो आप सोच सकते हैं कि इसकी एक्यूरेसी कितनी है। 55 में सी 53 है ना, लगभग लगभग पूरे 53 मिशन सफल हुए, केवल 2 मिशन असफल हुआ है, मतलब हाई एक्यूरेसी है इसकी, मान सकते हैं आप। ठीक, चलिए, तो ये आपको ध्यान रखना है कि एग्जाम ओरिएंटेड क्या इंपॉर्टेंट कंटेंट है, लेटेस्ट मिशन ऑफ इसरो। तो अब लेटेस्ट मिशन ऑफ इसरो को मुझे आपको बताना पड़ेगा क्योंकि एग्जाम, अपकमिंग एग्जाम में यही पूछे जाएंगे। एटलीस्ट 2022 में जितने भी लॉन्चेस होंगे वो सभी इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। तो चलो मैं इसको थोड़ा स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ। देखो इसरो, ठीक है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, पंद्रह अगस्त, 15 अगस्त 1959 को हमने इसे स्थापित किया। भारत में इसरो के अलग-अलग सेंटर्स हैं, लेकिन यहाँ पे हमारा संबंध आज देख रहे हैं इसकी दो वाणिज्यिक शाखा, दो एक कहना चाहिए कमर्शियल यूनिट है। एक का नाम है एंट्रिक्स कॉरपोरेशन, एंट्रिक्स कॉरपोरेशन ये भी एग्जाम में पूछा जा चुका है, वर्ष उन्नीस सौ बयानवे में इसकी स्थापना हुई थी।
और दूसरा हम देखते हैं अभी लेटेस्ट में बना है NSIL, new space India limited. New space India limited, ठीक है। तो यहाँ पे समझना है कि ये जो वाणिज्यिक शाखा है, कमर्शियल यूनिट है, ये क्यों बनाया गया था? क्योंकि हम दूसरे कंट्री के सैटेलाइट को लॉन्च करेंगे और उसकी सर्विसेज के कारण हमको वहां से रेवेन्यू प्राप्त होगा, ठीक है। तो सबसे पहले उन्नीस सौ बयानवे से जो कमर्शियल यूनिट बनी थी वही सर्विसेज दे रही थी। नाउ वर्ष 2019 में हम देखते हैं न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड का गठन हुआ। दोनों का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? बैंगलोर में। इसरो का हेडक्वार्टर भी कहाँ पे है? बैंगलोर में है। अब यहाँ पे समझना है आपको कि एनएसआईएल ने क्या किया, इसका पहला मिशन लॉन्च किया था 18 पैसेंजर सैटेलाइट, 18 पैसेंजर सैटेलाइट प्लस एक सैटेलाइट ब्राजील का था, उसका नाम था अमेजोनिया। अमेजोनिया का संबंध बिल्कुल आप सही सोच रहे हैं, अमेजन फॉरेस्ट के साथ है। अमेजन फॉरेस्ट दुनिया का सबसे घना फॉरेस्ट है, very dense forest of the world. और वहां पे उसको तेजी से वहां पे एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है, क्योंकि वेरी डेंस फॉरेस्ट है, इसलिए ब्राजील को बहुत ज़्यादा चुनौती महसूस हो रही थी कि उसको किस प्रकार केयर टेकिंग किया जा सके, उसे डिफॉरेस्टेशन को रोका जा सके, एक्सप्लॉयटेशन को रोका जा सके। तो उन्होंने एक सैटेलाइट ही ब-, बनाने का प्रयास किया और सैटेलाइट को इसरो को कहा कि आप वहां पे हमारे लिए सैटेलाइट छोड़िए। ब्राजील ने हमको पे किया, हमने उनके लिए अमेजोनिया छोड़ दिया। ये कब छोड़ा? ये भी दो हज़ार, आ, जो है आपका 2021-22 के सेशन में हुआ है। तो कब हुआ? इसे तारीख है 28 फरवरी, ये फेब, एटीन, एटीन फेब 2021 को ये इसको हमने छोड़ा था। किसे छोड़ा था? अमेजोनिया को। और ये क्या था? पीएसएलवी का सी फिफ्टी वन मिशन था, इक्यावनवा मिशन था। अभी हमने देखा 53, तो ये 51 नंबर का। तो ये एनएसआईएल का फर्स्ट प्रोजेक्ट क्या है कहा जाएगा? तो अमेजोनिया और 18 पैसेंजर, याद रखना। फरवरी 2021 को छोड़ा गया था। अब हमारे पास ये समझ तो आ रहा है कि अगर ये 51 है, 53 पढ़ लिए तो 52 क्या है? तो PSLV C fifty two, C fifty two, P S L V का बयान, अ, 52 नंबर का बावनवा मिशन जो था, बेसिकली था अर्थ ऑब्जर्वेटरी सैटेलाइट EOS, पृथ्वी अवलोकन उपग्रह 4 पर, ठीक है। इसे कब लॉन्च किया गया था? वेरी फेमस डेट 14 फरवरी 2022 को, ठीक है। तो ये फरवरी का एक मिशन ये इंपॉर्टेंट हो गया, ये पीएसएलवी का, और ये आपका 53 नंबर का, और चूंकि एनएसआईएल का फर्स्ट प्रोजेक्ट है इसलिए ये भी इंपॉर्टेंट हो गया, ठीक है। इस बात को ध्यान रखना है। अब तो एनएसआईएल बनने के बाद भारत में प्राइवेट सेक्टर के लिए भी बहुत सारे इन्वेस्टमेंट के रास्ते खुल गए हैं। तो आने वाले समय में हम इसरो और बहुत बड़े-बड़े कीर्तिमान रचने वाला है, क्योंकि यहाँ पे प्राइवेट एंटिटी की भी एंट्री हो चुकी है। अब फिलहाल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बहुत बड़े-बड़े प्रोजेक्ट पर भी, अ, यहाँ अप्रूवल दे रखी है, जिसमें कि गगनयान बहुत इंपॉर्टेंट मिशन है भारत के लिए। ये अभी न्यूज़ पे चल रहा है। अब अगले मिशन में, अगले, अ, जो महत्वपूर्ण सेशन में हम इसे कवर करेंगे गगनयान को, क्योंकि नए-नए अपडेट्स आए हैं इसरो चेयरमैन के, अ, उनके स्पीच के बाद, तो उन सभी अपडेट्स को मैं नेक्स्ट सेशन में बताऊंगा about Gaganyaan, very very important. और चंद्रयान 3 का भी मैं आपको अपडेट दूंगा। नाउ आपको यहाँ पे इसरो के बारे में बस इतना समझना है कि, आ, N S I L, N S I L मतलब न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड, कब यह फाउंडेशन ईयर इसका जो है कब रखा गया था, 2019। एन एस I L में न्यू स्पेस का मतलब ये है कि यूनिवर्स का एक ऐसा एरिया या स्पेस का ऐसा एरिया जो अभी तक अनटच्ड है, जो अभी तक जो है पूरी जैसे अनटच्ड है, उसे हम न्यू स्पेस कहते हैं। ठीक है, चलिए ये बात हो गई आपका किसके बारे में, लेटेस्ट मिशन ऑफ इसरो। आने वाला जो भी मिशन होगा उसे भी मैं कवर कराऊंगा। बेसिकली आज बेस था पीएसएलवी पर। अच्छा, लॉन्चिंग व्हीकल की जो सीक्वेंस है ये भी थोड़ा सा समझ लो, ऑलरेडी मैं पहले बता चुका हूं। भारत ने पहले लॉन्चिंग व्हीकल यानी प्रक्षेपण यान एसएलवी बनाया, उसके बाद एसएलवी मतलब सैटेलाइट लॉन्चिंग व्हीकल कब बनाया था, 1989 में। ठीक है, ये एग्जाम में पूछा जा चुका है। ठीक है, इसके बाद देखते क्या है कि सॉरी 1979 है, ठीक है 1979 है। उसके बाद देखते हैं एएसएलवी, ये है ऑगमेंटेड सैटेलाइट लॉन्चिंग व्हीकल, ये कब बना था, उन्नीस सौ बयानवे में बना था। उसके बाद देखते हैं PSLV polar satellite launching vehicle, ये कब बना था, उन्नीस सौ चौरानवे, मतलब फर्स्ट सफल मिशन। एक्चुअल में देखा जाए सैटेलाइट लॉन्चिंग व्हीकल पहला 1979 में बना था, लेकिन इसका सफल मिशन हुआ था 1980 में। ठीक है, ध्यान रखना है। ठीक है, और ASLV augmented satellite launching vehicle, फिर polar satellite, polar satellite launch vehicle, उसके बाद बना था GSLV geosynchronous launching vehicle, जिसको वर्ष 2001 में बनाया गया था। और फाइनली जीएसएलवी की अलग-अलग वर्जन आते हैं, मार्क 1, मार्क 2 और मार्क 3। तो भारत के पास सबसे पावरफुल अभी लॉन्चिंग व्हीकल है जीएसएलवी मार्क 3। ठीक है, ये बात को आपको ध्यान रखना है। चलिए, ये कंटेंट मैं दोबारा रिपीट किया हूं, पहले बता चुका था मैं। ठीक ना, आगे चढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं हम, जिसमें कि दूसरा इंपॉर्टेंट कंटेंट देख रहे हैं। ये भी बहुत बड़ा अचीवमेंट है डीआरडीओ के लिए। जैसे कि आप ड्रोन जानते हैं ना, ड्रोन में क्या होता है, ड्रोन अनमैन्ड होता है, उसमें कोई व्यक्ति थोड़े बैठा होता है, छोटा होता साइज में। तो हम पहली बार एक ऐसा फाइटर या एयरक्राफ्ट बनाएंगे, बना चुके हैं, उसका एक टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेशन था, तकनीकी रूप से प्रदर्शन था, और ऐसा करने वाला भारत जो है, हम कह सकते हैं भारत पहली बार ये अचीवमेंट हासिल किया है। कह रहे हैं मानव रहित लड़ाकू विमान, वो भी अनमैन्ड जो है एयरक्राफ्ट, उसकी पहली उड़ान हम बने ब-, यहाँ पे डेवलप किए हैं। कर्नाटक के चित्रदुर्ग एरोनॉटिकल रेंज में इन्होंने टेस्ट किया था। बेसिकली इससे काम की बात यह है, 1 जुलाई दो हज़ार बारह, दो हज़ार बाईस को ऑटोनॉमस फ्लाइंग टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेशन का हम सफल उड़ान हमने संचालित किया है।
इसमें आपको पूछा जा सकता है, है ना, यू यू सी ए वी, ठीक है, unmanned, unmanned combat air vehicle, ठीक है, जिसमें हम कह सकते हैं stealth wing flight test bed, Swift को भी इसे कहा जाता है, इसे स्विफ्ट भी कहा जाता है। यूसीएवी को क्या कहा जाता है? स्विफ्ट भी कहा जाता है। एक ऐसा फाइटर जेट या लड़ाकू विमान जो अनमैंड होगा। तो सोचिए आने वाले समय में हम ऐसा डेवलप कर लेंगे तो बड़े-बड़े जो हमारी जो प्रॉब्लम्स होगी, जहाँ पे हमारे आर्मी या हमारे एयरफोर्स को जहाँ नुकसान उठाना पड़ता है, तो अकेला ये अनमैंड जो है एयरक्राफ्ट या फिर लड़ाकू विमान जाएगा, फाइटर जेट जाएगा और उसे अटैक करके आएगा। फिफ्थ जनरेशन का है, बस इतना याद रखना है। अभी हमने इसका सिर्फ टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेशन किया है, इसका अभी मैन्युफैक्चरिंग बड़े लेवल पे नहीं किया है। इसमें इस चीज़ को परखा गया कि ये पूरी तरह से ऑटोनॉमस मोड पे था, खुद ही यहाँ पे क्या किया, टेक ऑफ किया, खुद ही टारगेट तक पहुँचा, खुद ही उसको अटैक करके वापस लौट के आया। इसलिए ये पूरी तरह से हंड्रेड परसेंट ऑटोनॉमस था और इसे स्विफ्ट भी कहते हैं, इसे याद रखना होगा। रक्षा मंत्री साहब ने इसे काफ़ी ज़्यादा अप्रिशिएट भी किया क्योंकि ऐसा भारत ने पहली बार किया है, एक उपलब्धि है भारत के लिए, इसलिए इसे पूछा जा सकता है, ध्यान रखना है। Now next चलते हैं अगला कंटेंट की ओर। अगला कंटेंट है, ये है आपका important content, that is actually a Nobel prize of maths. वैसे मैथ्स में नोबेल प्राइज दिया नहीं जाता, ऐसा कह दिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, फील्ड मेडल। फील्ड मेडल वर्ष दो हज़ार बाईस की घोषणा की गई है और इसमें हमको समझना है कि किन किन लोगों को ये दिया गया है। मैथ्स के क्षेत्र में दिया जाता है, ये सर्वोच्च सम्मान है जिसमें कि चालीस वर्ष से कम, अ, एज के जो है जितने भी साइंटिस्ट को दिया जाता है, ठीक है, या मैथमेटिशियन को दिया जाता है, ठीक है। और यहाँ पे देखना कि ये हेलसिंकी में ये पुरस्कार समारोह की घोषणा की गई है, बेसिकली इंटरनेशनल मैथमेटिकल यूनियन के द्वारा, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय गणितीय संघ के द्वारा कुल चार ऐसे विनर हैं। इसमें ये नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, मैरीना वियाजोवस्का, क्योंकि इंडी-, क्योंकि आपको पता है ये यूक्रेन से है, एक नंबर थ्योरिस्ट है, ठीक है। और यहाँ पे ध्यान रखना है कि ये यूक्रेन से हैं और चूँकि रशिया और यूक्रेन के बीच में वॉर हो रहा है, इस बीच में इनको ये प्राइस मिला है, तो अपने आप में बड़ा अचीवमेंट है। मैरीना वियाजोवस्का का नाम बहुत वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हम कह सकते हैं। बाकी तीन का नाम भी आप जरूर नोट करें। जेम्स मेनार्ड जो है, इनको बेसिकली प्राइम नंबर की जो स्पेसिंग होती है ना, प्राइम नंबर में बीच बीच में स्पेस मिलता है कि नहीं, ठीक है, अभाज्य संख्याएँ, तो उसकी रिक्ति पर उनका जो है जो कंक्लूजन या उनका जो है ओवरऑल रिसर्च है। जून हू जो है वो बेसिकली, आ, कॉम्बिनेट्रिक्स के विशेषज्ञ हैं और जो ज्योमेट्री के संयोजन के क्षेत्र में इनका योगदान है। और उसके बाद देखते हैं संभाव्यता के सिद्धांत के विशेषज्ञ हैं। आप ये कह सकते हैं ये भी एक प्रकार के इनका थ्योरी था स्टैटिस्टिक्स को लेकर, ठीक है। तो ये चार नाम में ऊपर का नाम वेरी इंपॉर्टेंट है, बाकी तीन नाम भी याद रख सकते हैं, ह्यूगो, डोमेनिल, कोपिन, ठीक। ये जैसे आप हर साल एग्जाम के पहले जितने भी नोबेल प्राइज विनर को लर्न करके जाते हैं, सेम उतना ही इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल भी कम इंपॉर्टेंट नहीं है, इक्विवेलेंट है, उतना ही रेलेवेंट और महत्व का ये कंटेंट है फील्ड प्राइज, क्योंकि इसे कह दिया जाता है मैथ्स के क्षेत्र में नोबेल प्राइज। ये बात को आपको ध्यान रखना है। अब हम देखते हैं मैथ्स के सेक्टर में कुछ इंपॉर्टेंट प्राइज अवार्ड। तो तीन महत्वपूर्ण नाम हैं। एक का नाम अभी हमने देखा फील्ड मेडल। तो फील्ड मेडल जो है ये पहला इंपॉर्टेंट है, सबसे इंपॉर्टेंट है ये, इसे मैथ्स का जो है नोबेल प्राइज कह दिया जाता है। दूसरा एबेल प्राइज, एबेल पुरस्कार या एबेल प्राइज, ये दूसरा महत्वपूर्ण पुरस्कार है मैथ्स के सेक्टर में। और तीसरा है रामानुजन अवार्ड, ठीक है, रामानुजन अवार्ड दिया जाता है, ये अभी लेटेस्ट है, बाद में अभी हाल ही में इसे दिया जाना स्टार्ट किया गया है। फील्ड मेडल याद रखना 1936 से इसे प्रारंभ कर दिया गया था और इसमें हमने देखा अभी कि इंटरनेशनल मैथमेटिक्स यूनियन के द्वारा फील्ड मेडल जो है दिया जाता है और एक्चुअल में किन की याद में दिया जाता है, कनाडा के एक फेमस मैथमेटिशियन है, उनका नाम है जे सी फील्ड्स। तो जे सी फील्ड के नाम पर ये दिया जाता है। फिलहाल इतना आप याद रखें, तो इसलिए फील्ड मेडल बड़ा इंपॉर्टेंट है। अब उसके बाद यहाँ पे समझना है कि जो एबेल प्राइस है, एबेल प्राइस ये भी मैथ्स के सेक्टर में दिया जाता है और बेसिकली जो है किंग ऑफ नॉर्वे, नॉर्वे के जो राजा हैं उनके द्वारा दिया जाता है, नॉर्वे के राजा के द्वारा दिया जाता है, ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखना है, ठीक। अब तीसरा है रामानुजन अवार्ड। इसमें तीन इंपॉर्टेंट संस्थाएं जो है जुड़ जाती हैं। एक है इंटरनेशनल मैथमेटिक्स यूनियन आईएमयू, अभी जो हमने पढ़ा। दूसरा है ये है आपका ICTP, international centre for theoretical physics, और तीसरा नाम है DST, department of science and technology. ये अभी स्टार्ट हुआ है 2005 से, ये एबेल प्राइज स्टार्ट हुआ है 2003 से, ठीक है। और ये फील्ड मेडल जो है बहुत पहले से स्टार्ट किया गया है। आप सोच रहे होंगे फील्ड मेडल अगर इतना ही इंपॉर्टेंट है तो रामानुजन साहब को क्यों नहीं दिया गया था? तो 1936 में स्टार्ट हुआ था, तो रामानुजन साहब तो 1930 में ही चले गए थे इस दुनिया से, ठीक है। तो आपको यहाँ पे समझना है कि ये जो आपका जेसी फील्ड है बहुत इंपॉर्टेंट, ये आपका मैथ्स का जो है अवार्ड है। अब आप मुझे ये बताइए कि नेशनल मैथमेटिक्स डे कब मनाया जाता है? तो national mathematics day every year 22 दिसंबर को मनाया जाता है। यही वो इंपॉर्टेंट डेट है रामानुजन साहब का बर्थडे। रामानुजन अवार्ड कब दिया जाता है? तो 31 दिसंबर को दिया जाता है, ठीक है, ये याद रखना है, ठीक। चलिए नाउ अगले कंटेंट की ओर मूव करते हैं। तो अगला कंटेंट है ये, यहाँ पे देखें कि भारत की सबसे बड़ी फ्लोटिंग सोलर प्रोजेक्ट, ठीक है, सबसे बड़ी फ्लोटिंग सोलर प्रोजेक्ट है, मतलब सोलर एनर्जी से हमको इलेक्ट्रिक एनर्जी, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करना है, इससे संबंधित है। 100 मेगावाट की अभी तक की सबसे बड़ी फ्लोटिंग सोलर प्रोजेक्ट है। याद रखना फ्लोटिंग का सोलर लार्जेस्ट है, ना कि ओवरऑल जो है लार्जेस्ट है या बिगेस्ट है। तो तैरती हुई क्या है सोलर प्रोजेक्ट की सबसे बड़ी जो है यहाँ पे प्लांट लगा हुआ है Ramagundam floating solar photovoltaic project, ठीक है, पीवी का मतलब फोटोवोल्टिक है ना, तैरती हुई सौर ऊर्जा परियोजना, ठीक है। ओवरऑल 100 what megawatt था, जिसमें कि 20 मेगावाट का लेटेस्ट एडिशन है। तेलंगाना में यहाँ पे याद रखना है 1 जुलाई 2022 से ये स्टार्ट कर दिया गया है। और फोटोवोल्टिक मॉड्यूल ये होता है जो लाइट एनर्जी को किस में बदलता है, इलेक्ट्रिक एनर्जी में। क्या यूज़ किए जाते हैं फोटोवोल्टिक सेल में, आप सभी को पता होगा, क्रिस्टलाइन सिलिकॉन या फिर हम कहते हैं मोनोक्रिस्टलाइन, है ना, डाई क्रिस्टलाइन या पॉलीक्रिस्टलाइन सिलिकॉन। सिलिकॉन क्या होते हैं, सेमीकंडक्टर होते हैं, अर्धचालक होते हैं, और इसमें कि लाइट एनर्जी है ना, लाइट एनर्जी को इलेक्ट्रिक एनर्जी में बदला जाता है, ठीक है, ये बात ध्यान रखना है। अब आप सोच रहे हैं फ्लोटिंग का क्या खास कंसेप्ट है, आप इसे सामान्य किसी ऐसे समतल जगह पे क्यों नहीं लगाते, तो इसका सबसे बड़ा रीज़न ये है, आप समझिए कि अगर फ्लोटिंग टाइप का यानी पानी के ऊपर अगर हम इस प्रकार का फ्लोटिंग वाला सोलर पैनल लगाते हैं तो उसका फ़ायदा ये होता है कि यहाँ पे किसी प्रकार का आपको लैंड एक्विजिशन यानी कि भूमि अधिग्रहण की ज़रूरत नहीं पड़ती। दूसरा इसका फ़ायदा ये होता है चूंकि ओवर कवर्ड होता है सोलर पैनल से तो वेपराइजेशन ऑफ वाटर कम हो जाता है, पानी का वाष्पीकरण कम होता है, तो इसमें जल संरक्षण की के दृष्टि से भी फ़ायदेमंद है। तीसरा यहाँ पे ज़मीन समतल करने जैसा कोई चैलेंज होता ही नहीं है। और चौथा ये हम कह सकते हैं कि लंबे समय तक ये एरिया में यहाँ पे मौजूद होने के बाद चूँकि ये गर्म भी हो जाता है, तो गर्म हो जाने पर नीचे क्या होता है, पानी मौजूद होने के कारण ये इसका जो प्रोडक्शन यूनिट है वो बढ़ जाता है। जैसे सामान्यतः अगर ग-, जो है किसी टेरेस्ट्रियल पार्ट स्थलीय जगह में रखते हैं तो वो गर्म हो जाता है, तो उसको फर्दर अलग से उस पर कुछ और एडिशनल चीज़ें यहाँ पे जोड़नी पड़ती है। यहाँ पे ऑलरेडी ये गर्म जब हीट हो जाता है तो पानी नीचे मौजूद होने के कारण उसे हम क्या करते हैं, कूल भी कर लेते हैं, और इस प्रकार लंबे समय तक ये चल रहा होता है। क्लियर हो गया आप सभी को? तो ये सोलर पावर प्रोजेक्ट का सबसे बड़ा ये आपका प्लांट है। याद रखना ये डेटा कभी भी चेंज हो सकता है क्योंकि हम एक बहुत बड़े मिशन की ओर आगे मूव कर रहे हैं। वो मिशन का नाम आप सभी जान रहे होंगे, जो एग्जाम में पूछा भी जा चुका है। तो आने वाले समय में क्या है, हम बड़े टारगेट को लेकर चल रहे हैं कि वर्ष 2022 तक हम 175 गीगावाट का क्या है प्रोडक्शन यूनिट टारगेट रखें। कौन सी एनर्जी है ये? ये गीगावाट है, देखो मैंने उधर मेगावाट बताया था, ये गीगावाट है। तो ये है आपकी रिन्यूएबल एनर्जी, है ना, रिन्यूएबल एनर्जी या फिर हम कह सकते हैं नवीकरणीय ऊर्जा, ठीक है, ऐसी एनर्जी जो क्लीन एनर्जी होती है, कोई वेस्ट नहीं छोड़ती और लगातार नवीनीकृत होती है, रिसाइकल होते रहती है, उसे रिन्यूएबल एनर्जी कहते हैं। तो भारत 2022 तक क्या का कितना रखा है, 175 गीगावाट। और पीएससी 2021 का क्वेश्चन क्या है, वर्ष 2030 तक कितना टारगेट रखा है, 500 गीगावाट। अब वर्ष 2022 में अगर हम मार्च का कंडीशन देखते हैं तो हम 110 गीगावाट तक ऑलरेडी हम टच कर चुके हैं। नाउ देखना है कि बाकी और 65 गीगावाट हम कितना अचीव कर पाते हैं। आप इसका ब्रेकडाउन जरूर नोट करिए, ये आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि वर्ष 2022 में जब हम रिन्यूएबल एनर्जी को टारगेट रखे हैं तो कौन सी एनर्जी कितने गीगावाट को हम टारगेट रखें हैं। सबसे पहले सबका क्या होना चाहिए, कंट्रीब्यूशन क्या होना चाहिए, सबके सब रिन्यूएबल एनर्जी होनी चाहिए, नवीकरणीय ऊर्जा होनी चाहिए, नवीकरणीय या नवीनीकृत ऊर्जा होनी चाहिए। तो क्या क्या हो जाएगा, जैसे कि हम देखते हैं सौर ऊर्जा, सोलर एनर्जी, दूसरा हम देखते हैं पवन ऊर्जा, ठीक है, पवन ऊर्जा, ठीक है, सबका टारगेट इंपॉर्टेंट है। उसके बाद देखते हैं बायोमास ऊर्जा, बायोमास एनर्जी, ठीक है, और उसके बाद देखते हैं क्या है, छोटे पनबिजली, पनबिजली, small hydro power project, small hydro power project, ठीक है, ये होने चाहिए, सब मिला के 175 होना चाहिए। तो कितना कितना इसे नोट करिए आप। तो ये क्या है आपका है 100 गीगावाट, ठीक है, 2022 के अंत तक हमको 100 गीगावाट तक हमको अचीव करना है। फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं, इधर हम देखे थे ये आपका मेगावाट है, लेकिन अभी 2022 के एंड तक हमको 100 गीगावाट को अचीव करना है, हासिल करना है। अब दूसरा देखते हैं पवन ऊर्जा, विंड एनर्जी। तो विंड एनर्जी हमको 60 गीगावाट टारगेट रखे हैं, तो 160 हो गया। इसके बाद बायोमास है ना, बायोमास से जो हमको ऊर्जा मिलेगी, जैसे कि आप गन्ने की खोई से या, अ, जो है धान से, ये जो, अ, आपका होगा ओवरऑल जो बायोमास जैव उत्पाद से जो है जो एनर्जी प्राप्त होगी वो है हन-, 10 गीगावाट, 175 हो गया। और स्मॉल हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट से कितना है, 5 गीगावाट, तो 100, 60, 10 और 5 ओवरऑल हो गए 175, ठीक है। तो ये आपका टारगेट है, बहुत इंपॉर्टेंट कंटेंट है, याद रखना, एग्जाम में पूछा जा सकता है। चलिए ये क्लियर हो गया आप सभी को। अब आपको पूछा जाए इंडिया का कौन सा ऐसा स्टेट है जो सबसे ज्यादा वहां पे क्या है सोलर एनर्जी का प्रोडक्शन होता है, तो फर्स्ट रैंक जो लेटेस्ट हम वेबसाइट के डेटा के हिसाब से हम देखेंगे, ये है आपका पहला स्थान है कर्नाटक। ऐसा कौन सा राज्य है जो सर्वाधिक क्या है सोलर एनर्जी प्रोडक्शन करता है? फर्स्ट है आपका कर्नाटक। एक्चुअल डेटा आप 7000 प्लस जो है मेगावाट ले लेना, सेवन के मतलब 7000 प्लस जो है आपका मेगावाट है।
उसके बाद देखते हैं क्या है आपका, दूसरा है आपका राजस्थान, ठीक है, दूसरा स्थान है राजस्थान। महाराष्ट्र का परफॉर्मेंस भी अच्छा है, ठीक है। दूसरा है फाइव थाउजेंड के प्लस है ना, पाँच हज़ार प्लस है ना मेगावाट। बस ये बात, दो बात याद रखना है। और अगर ओवरऑल कहा जाए एक सिंगल यूनिट का सबसे बड़ा सोलर, सोलर पावर प्लांट तो कहाँ पे है, रीवा में है। मतलब एक ऐसा यूनिट जो सबसे बड़ा है, ठीक है, जैसे वो मल्टीपल यूनिट हो सकता है, एक ऐसा यूनिट जो सबसे बड़ा है वो रीवा का सोलर पावर प्रोजेक्ट है, ठीक। अब चलो ये बात क्लियर हो गया। आने वाले समय में डेटा को अपडेट करना बहुत ज़रूरी होता है, आप current affairs के साथ बने रहिएगा, सब चीज़ें अपडेट होते चलेंगी। अब यहाँ पे देखते हैं कि पूरी मानवता को बदल देने वाला एक इम्पॉर्टेंट मिशन है लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर। अब ये सोच रहे हैं ये इतना डिफिकल्ट नाम या ये एग्जाम में पूछेगा कि नहीं, तो मैं आप सभी को बता दूं ये एग्जाम में पूछा जा चुका है। आप जानते होंगे हिग्स बोसॉन, हिग्स बोसॉन आपके एग्जाम में आ चुका है, उसे कहते हैं गॉड पार्टिकल्स। तो गॉड, गॉड पार्टिकल जो है वो आपके एग्जाम में पूछा गया है। तो एग्जैक्टली देखेंगे ये जब स्टार्ट किया गया था ये क्या हुआ था, एक, एक जो है एक महत्वपूर्ण जो है एक संस्था है, उसका नाम है सी ई आर एन, सर्न कहते हैं। सर्न क्या है, यूरोपियन न्यूक्लियर रिसर्च सेंटर है, ठीक है, council of European nuclear research centre, ठीक है। यहाँ पे ध्यान रखना है, ये एक सर्न का एक्चुअल में फुल फॉर्म क्या है, वो फ्रेंच टर्म के हिसाब से सर्न बना है, लेकिन ये याद रखना है कि न्यूक्लियर एनर्जी पे रिसर्च करने वाली यूरोपीय एजेंसी, यूरोपीय यूनियन की एक एजेंसी है। इसका एक प्रोजेक्ट हुआ था एल एच सी। तो जमीन के अंदर 100 मीटर, जमीन के अंदर 100 मीटर गहराई में इस प्रकार 27 किलोमीटर तक, ये जो देख रहे हैं आप 27 किलोमीटर तक हम क्या कर रहे हैं, एक ऐसा सुपर कंडक्टिंग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक के द्वारा हम क्या कर रहे हैं, एक बहुत बड़ी एक रिंग बनाए हैं। और इस रिंग में हम क्या करते हैं, फोटॉन को फायर करते हैं। तो प्रोटॉन को फायर करने पर हमको देखते हैं उसमें जो पार्टिकल्स होते हैं, आपको यहाँ पे पता हो जो मूलभूत पार्टिकल्स क्या क्या हैं, जैसे इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन आप जानते हैं। लेकिन आपको ये जान के हैरानी होगी कि और भी छोटे-छोटे पार्टिकल्स होते हैं, जैसे कि आप न्यूट्रिनो जानते हैं, क्वार्क जानते हैं। क्वार्क जो मिलके आपस में इस प्रकार प्रोटॉन, न्यूट्रॉन वगैरह बनाते हैं। तो ये उनमें चार्जेस होते हैं, उसमें क्या मास या द्रव्यमान भी होता है। तो आपको फिलहाल ये समझना है, इसमें एग्जाम स्पेसिफिक जो कंटेंट है, फिर उसका मैं मॉडर्न एस्पेक्ट भी बताऊंगा। ये एक ऐसी जटिल मशीन है जिसमें कि जो बेसिक पार्टिकल्स होते हैं, जो पार्टिकल्स है ना, यानी कि पार्टिकल फिजिक्स, कण भौतिकी के लिए एक बहुत बड़ी ऐतिहासिक प्रोजेक्ट है, जिसमें कि हम क्या करेंगे कि उसका उद्देश्य ये है कि ब्रह्मांड के बारे में, यूनिवर्स के बारे में हमको जानने को ज़्यादा बेहतर तरीके से हमको जानने का मौका मिलेगा। आप क्या सोचते हैं, आपका या इस यूनिवर्स या इस पृथ्वी या ओवरऑल इस यूनिवर्स का, पृथ्वी तो छोड़िए, पृथ्वी के बाहर और प्लेनेट भी ले लो, तो वो तो आपका, आपका दिमाग या आपकी सोच कहाँ तक जा रही है, अधिक से अधिक आठ या नौ ग्रह, आठ ग्रह तक जा रही है, है ना। बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, ये, जो है मंगल बृहस्पति और यूरेनस नेपच्यून तक अब जा रही है, ठीक है। लेकिन आप सोचिए वहां तक वो तो सौरमंडल है, उसके बाद भी दुनिया है, वो यूनिवर्स जिसको अभी तक अनटच्ड है, अनडिस्कवर्ड है। तो ये ब्रह्मांड कैसे बना? तो बिग बैंग थ्योरी आप पढ़ते होंगे, बिग बैंग थ्योरी के द्वारा ब्रह्मांड बना था। और ब्रह्मांड को बनने में एक महत्वपूर्ण मैटर आता है कि कहा जाता है कि ब्रह्मांड को बनने में, यूनिवर्स को बनने में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मैटर यूज होता है, वर्ड यूज होता है डार्क मैटर, जो यूनिवर्स का 85% है। अब ये जो डार्क मैटर है, ये डार्क मैटर की स्टडी क्या है, उसका रहस्य क्या हमको जानना है। जब पूरा ब्रह्मांड ही 85% डार्क मैटर से बना है तो डार्क मैटर है क्या? तो मैथमेटिकली हम उसे प्रूफ कर चुके हैं ये मौजूद है, लेकिन उसे डिस्कवर नहीं किया जा सका है, उसके रहस्य नहीं जान सके हम। तो उसी रहस्य को अगर जान लेंगे तो आने वाले समय में जो एलियंस है ना, एलियंस के बारे में आप जानते हैं, एलियंस के होने की संभावना ज़्यादा है बशर्ते कि ना होने की कम, या फिर ना होने की कम है, होने के ज़्यादा, हम ऐसा कह सकते हैं दूसरी लैंग्वेज में। ये बात समझ रहे हैं? क्योंकि हमारा अगर यूनिवर्स का कोना कोना हम डिस्कवर कर लेते तो कह लेते कि एलियंस नहीं है, लेकिन अभी तो अनटच्ड है, बहुत सारे एरिया अभी क्या नए नए प्लेनेट खोज होते रहते हैं। तो ओवरऑल यूनिवर्स का एक्सपांसन हो रहा है, बड़ा होते जा रहा है। और डार्क मैटर है क्या? आपको एक पता है ब्लैक होल भी एक अपने आपके एग्जाम में आता है। ब्लैक होल क्या है? ब्लैक होल एक ऐसा, एक ऐसी जगह है यूनिवर्स का जहां पे ग्रेविटेशन फोर्स इतना ज्यादा है कि सूर्य की किरणें भी जाएंगी तो उसे भी एब्जॉर्ब कर लेता है। एकदम ब्लैक स्पॉट, काला जो ब्लैक होल कहते हैं, कुछ भी वहां पे नहीं बसता, इतना पावरफुल वहां पे एनर्जी है। तो वो कंसेप्ट क्या है? तो ब्लैक होल का कंसेप्ट जानना है, डार्क मैटर क्या जानना है, आप ओवरऑल क्या है यूनिवर्स के बहुत सारे ऐसे रहस्य हम जानना है। तो वो सब चीज़ों के लिए ये पार्टिकल्स का डिस्कवर कर लेंगे तो आपकी थ्योरी जो है ये समझ आ जाएगी। अब यहाँ पे हिग्स बोसॉन का नाम है, भारत के एक महत्वपूर्ण साइंटिस्ट है ना, एस एन बोस, सत्येंद्र नाथ बोस से संबंधित है। उन्होंने आइंस्टीन, अल्बर्ट आइंस्टीन के साथ मिलके है ना, बोस आइंस्टीन स्टैटिस्टिक्स है ना, उन्होंने एक थ्योरी दिया था। उस थ्योरी के कारण जो है बोसान कण की खोज हो पाई है ना। बोसान कण की खोज उन्नीस सौ नाइनटीन सिक्सटी के डिकेड में हो गई थी, लेकिन उसे क्या है अभी जो है पूरी तरह से प्रूफ किया गया हिग्स बोसॉन के द्वारा। और उसमें हम देखेंगे जो वो, वो जो अब हिग्स बोसॉन है, है ना, वो फ्रेडरिक हिग्स के कारण जो है वहाँ पे उनको नाम को समर्पित करते हुए दिया गया है। तो इसे हम देख लेते हैं क्या है। तो इसके तीन चरण हैं, तो तीसरा चरण अभी चालू हुआ है, ये बस इस न्यूज़ में है कि पहले चरण में हमने देखा सर ने एनएसपी के, एलएससी के पहले चरण में हिग्स बोसॉन या गॉड पार्टिकल की खोज की गई। ये गॉड पार्टिकल क्या है बेसिकली, इसी के कारण ब्रह्मांड बना है हम कह रहे हैं, ठीक है। तो हिग्स बोसॉन सभी जगह मौजूद होता है तो इसे गॉड पार्टिकल कहते हैं। अब ये आपके एग्जाम में पूछा गया था, तो इसलिए क्या है रिक्स साहब को जो है, है ना, जो है आपका हिग्स को हिग्स साहब को जो है 2013 का नोबेल प्राइज मिला था। तो ये छोटी मोटी डिस्कवरी तो थी नहीं, ये एग्जाम में पूछा जा चुका है। आप इसके 2014-15 का एग्जाम का पेपर सॉल्व करके देखोगे तो आप दिखेगा। उसके बाद देखो स्टार्ट किया गया था, ये कब स्टार्ट किया गया था, वहाँ पे 2012 की डिस्कवरी थी और 2013 में इनको नोबेल प्राइज प्राइज मिला था। उसके बाद अभी वर्ष 2022 है, मतलब ठीक 10 वर्ष बाद इसे तीसरे चरण में स्टार्ट किया जा रहा है। दूसरे चरण में 2015 में स्टार्ट किया गया था, 2018 तक चला। इसने भी बहुत अच्छे इंटरेस्टिंग डेटा प्रोवाइड किया और 2018 के बाद अभी वर्ष 2022 में इसे फिर से स्टार्ट किया जा रहा है। इसके मेंबर हैं सर्न कमेटी के मेंबर हैं, सर्न के मेंबर है भारत भी उसमें एक कहना चाहिए एक पर्यवेक्षक राष्ट्र है, ठीक है। तो इस बात को हमको समझना है। तो इसमें आपको एग्जाम स्पेसिफिक कौन-कौन सी बातें हैं, पहले चरण में गॉड पार्टिकल की खोज हुई थी जिसके कारण नोबेल प्राइज मिला था। दूसरा चरण 15 से 18 चला था और तीसरा चरण अभी स्टार्ट हो रहा है 2022 में। तो ये आपका तीसरा महत्वपूर्ण कंटेंट है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना है। बेसिकली इसमें बहुत सारे, इस पे पूरी क्लास ली जा सकती है, इतना डिटेल इसको पढ़ा जा सकता है, लेकिन आपको एग्जाम ओरिएंटेड खास कर ध्यान रखना, प्रीलिम्स एग्जाम ओरिएंटेड। तो जो कण भौतिकी पार्टिकल फिजिक्स के बहुत सारे सिद्धांतों को प्रूफ किया जा सकता है, है ना, ब्रह्मांड के जो है जो रहस्य को पता लगाया जा सकता है, डार्क मैटर की प्रकृति हम उसे क्या है समझ सकते हैं। और बेसिकली जो क्वार्क होते हैं, क्वार्क क्या होता है, उपकण है कह सकते हैं, सब पार्टिकल्स होते हैं, जैसे पार्टिकल इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन हो गया, जैसे सब पार्टिकल्स क्या होते हैं, क्वार्क हो गया। तो क्वार्क को समझने में और क्वार्क के बाद बोसान को समझने में, बोसान के भी बहुत सारे टाइप्स हैं, हम समझेंगे, समझते हैं। और दुनिया में जो है जो चार फंडामेंटल फोर्स हैं, आप जान सकते हैं क्या क्या फंडामेंटल, चार मौलिक बल हैं, फोर जो है फंडामेंटल फोर्सेस हैं। आप इसे तो नोट ही कर लीजिए, एग्जाम में आ चुका है, ठीक है। चार मूलभूत बल हैं, फंडामेंटल फोर्सेस हैं, ये चार नाम आपको याद रखना है। और कौन सा पावरफुल है कौन सा कम पावरफुल है ये एग्जाम में आ चुका है। तो चार नाम में सबसे पहले वन टू थ्री और फोर। तो पहला तो आप लिखो यहाँ पे गुरुत्वाकर्षण बल। गुरुत्वाकर्षण बल ये क्या है, फंडामेंटल फोर्स, ये यहाँ पे मौजूद है पहले से ही। गुरुत्वाकर्षण बल के कारण क्या मिलता है, पृथ्वी के ऊपर एटमॉस्फेयर मिलता है, ठीक है, अदरवाइज नहीं मिलता, ठीक है। ये सबसे क्या है, कमजोर जो है फोर्स है। आप सोच रहे हैं कि ये पावरफुल होगा, नहीं, ये सबसे कमजोर है, ठीक है। दूसरा हम देखते हैं विद्युत चुंबकीय बल, ठीक है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स, ठीक है, ये दूसरा है। और तीसरा हम देखते हैं, है ना, तीसरा हम देखते हैं ये है नाभिकीय बल, नाभिकीय प्रबल बल, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स, ठीक है। और तीसरा चौथा है नाभिकीय दुर्बल बल। नाभिकीय क्या होते हैं, आ, जो है वीक फोर्सेस या दुर्बल बल, ठीक है, न्यूक्लियर वीक फोर्सेस। ये आपका चार ऐसे फोर्सेस हैं। कौन से हैं? जो fundamental force of the of the nature, पृथ्वी या प्रकृति के क्या है, चार या ब्रह्मांड के चार मूल या महत्वपूर्ण फंडामेंटल फोर्सेस हैं। ये चारों का नाम आपको याद रखना है। सबसे पावरफुल कौन सा है कहा जाए तो न्यूक्लियर जो नाभिकीय प्रबल बल है, न्यूक्लियर जो है आपका स्ट्रांग फोर्स है, सबसे ज्यादा ये आपका स्ट्रांग होता है। सबसे जो है कमजोर कौन सा होता है तो गुरुत्वाकर्षण बल, ग्रेविटेशन फोर्स सबसे कमजोर होता है। अगर इसका सीक्वेंस याद रखना हो तो ये वन मान लूँ, टू मानूँ, थ्री मानूँ या फोर मानूँ, तो इसका सीक्वेंस क्या हो जाएगा, थ्री, उसके बाद हो जाएगा टू, उसके बाद हो जाएगा फोर और उसके बाद हो जाएगा आपका वन। ठीक है, ये बात ये एग्जाम में आ चुका है, ध्यान रखना है ना। तो सबसे महत्वपूर्ण है नाभिकीय प्रबल बल। कहाँ कहाँ मिलता है अगर इसको आपको सोचना है तो देखो, गुरुत्वाकर्षण बल तो दो वस्तुओं के बीच में लगता है, जिसके कारण ऊपर से नीचे जो है वस्तु खींचे खींची चली आती है। विद्युत चुम्बकीय बल कहाँ पे होता है अगर ये जानना है तो आपको सीधा सीधा समझना होगा। जो इलेक्ट्रॉन होता है, जो प्रोटॉन होता है, प्रोटॉन के चारों तरफ इलेक्ट्रॉन होता है, तो इलेक्ट्रॉन को जो है यहाँ पे हम देखेंगे तो उसमें विद्युत चुम्बकीय बल भी अप्लाई होती है, उस वहाँ भी पाई जाती है, ठीक है। और तीसरा होता है नाभिकीय बल। तो नाभिकीय बल जो होता है आपको पता है कि किसी भी एलिमेंट के बीच में क्या होता है, वहाँ पे नाभिक होता है, नाभिक में क्या होते हैं, प्रोटॉन बहुत सारे होते हैं। अब बहुत सारे प्रोटॉन जो हैं क्या सब में पॉजिटिव चार्ज होता है, उसके बावजूद पॉजिटिव पॉजिटिव तो होना चाहिए, रिपल्स होना चाहिए, यानी कि प्रतिकर्षण होना चाहिए, लेकिन क्या है ये स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्सेस के कारण बंधे होते हैं, ठीक है। तो इसके कारण बंधे होते हैं, तो ये होता है सबसे दुनिया का सबसे पावरफुल फोर्स, ठीक है। और चौथा है नाभिकीय बल। नाभिकीय दुर्बल बल जो होता है, जो बेसिकली जो रेडियो एक्टिव एलिमेंट होते हैं ना, तो उसमें जो बीटा बीटा जो है रेडिएशन जो निकलता है, है ना, उसके कारण जो है मतलब ये नाभिकीय दुर्बल बल के कारण रेडियो एक्टिविटी जैसे प्रॉपर्टी या गुणधर्म देखने को मिलता है, जैसे कि बीटा रेडिएशन का हम एमिशन या उत्सर्जन देखते हैं। क्लियर हो गया? तो ये इसका जो है बेसिक फंडामेंटल पार्ट है, आपको ध्यान रखना होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम आज का लास्ट कंटेंट। तो लास्ट कंटेंट ये है, और जैसे मैंने पहले ही बताया था इसको हम आधा अधूरा देख के जाएंगे क्योंकि इसको तुलनात्मक रूप से पढ़ना है। पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के द्वारा वन संरक्षण अधिनियम जो नियम जो है 2022 जो है जोड़ा जा रहा है। किसमें जोड़ा गया है? 1980 के, है ना, आपके वन संरक्षण अधिनियम फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट में जोड़ा जा रहा है, है ना। इसका जो है इसको काफ़ी क्रिटिसिज्म भी सुनने को मिल रहा है, देखने को मिल रहा है। बेसिकली इसमें कहा जा रहा है कि समितियों का नया गठन होगा, एक जो है एडवाइजरी कमेटी होगी जो पर्यावरण संरक्षण के मुद्दों में तेजी से अनुमोदन यानी कि अप्रूवल का काम करेगी। दूसरा जो है रीजनल जो सेंटर्स होंगे उसमें एक क्षेत्रीय अधिकार प्राप्त समिति होगी जो एक लिमिटेड टाइम पीरियड में दी गई अवधि में क्या है, तेजी से क्या है सभी प्रपोजल्स को क्या है फाइनली पास आउट करेगी, यानी उसे आगे बढ़ाएगी। और राज्य शासित केंद्र साथ या यूनियन टेरिटरी में एक स्क्रीनिंग कमेटी होगी पांच मेंबर की, और ये जो मेंबर होंगे बेसिकली क्या करेंगे कि जितने भी इंपॉर्टेंट जो प्रपोजल्स आते हैं ये प्रपोजल्स को भी ये तेज़ी से क्या करेंगे एग्जीक्यूट करने में मद-, मदद करेंगे, और ये भी तेज़ी से दिए गए टाइम पीरियड में सब चीज़ें अप्रूव करेंगे। इसको जो है बेसिकली कहा जा रहा है कि आप सभी को पता होगा कि वर्ष 2006 में एक बहुत महत्वपूर्ण फॉरेस्ट का एक्ट आया था, जिसमें कि जो वास्तविक वनवासी हैं या जो आदिवासी आ, जो, जो है भाई बहन है, तो उनको जो आदिवासियों को क्या है उनका जो अधिकार देने के लिए उनको वन पट्टे वगैरह दिए गए थे, उनको हम कहेंगे आ, उनके रहने के लिए या उनको कुछ अधिकार दिए गए थे कि उस एरिया में एक्सप्लॉयटेशन करने से पहले वहाँ पे पास होगा, उनके, उनके परमिशन के बगैर हम वहाँ पे फॉरेस्ट डिफॉरेस्टेशन नहीं कर पाएंगे, गवर्नमेंट प्रोजेक्ट नहीं डाल पाएगी, ऐसे बहुत सारी चीज़ें एम्पावर की गई थी। और ये वास्तविक रूप से हम आदि-, आदिवासियों को उनका जो है अधिकार दिए थे हम कह सकते हैं। तो अब यहाँ पे हमको समझना है कि इसको भी थोड़ा शिथिल किया जा रहा है। तो इसमें यह कहा जा रहा है कि जब कोई फॉरेस्ट काटेगा तो उसमें जो जुर्माना वगैरह बस, बस रख देंगे, जिसमें जेल वेल का जो कंसेप्ट डाला गया था वो हटा दिया गया है। तो इसलिए इसका क्रिटिसिज्म ये कहा जा रहा है कि आप प्रदूषण करो और पैसे भरो, या जितना काम करना है एक्सप्लॉइट करना है करो और पैसे भर दो, और जेल जाने से लोग जो है बच जाएंगे, और इसमें क्या है इसके प्रति डर खत्म हो जाएगा और एक्सप्लॉयटेशन यानी दोहन जो है और बढ़ता चले जाएगा। इसका मैं तुलनात्मक जो है विवरण दूंगा अगले क्लास में, जिसमें कि हमको आ, जो एनवायरनमेंट एंड फॉरेस्ट से रिलेटेड सभी जितने भी हैं एक स्लाइड में पूरे के पूरे आपके एक्ट अधिनियम वगैरह आ जाएंगे, और उसमें आपको यहाँ पे तुलनात्मक रूप से ये दोनों चीज़ों को मैं बताऊंगा, ताकि आप इसको अगर मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी या फिर फैक्चुअल पॉइंट ऑफ व्यू से भी अगर इसे समझना चाहें तो आपको कहीं पे प्रॉब्लम नहीं होगी। क्लियर हो गया? तो आज के लिए हम इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, और नेक्स्ट क्लास में हम एक और थोड़े नए कलेवर के साथ, एक नए अप्रोच के साथ हम स्टार्ट करेंगे करंट अफेयर सेशन को। तो आज के लिए मुझे विदा दीजिए। Thank you so much, have a nice day.